सो फाइनली स्वागत है आप सभी का Sunday talk के इस नए वीडियो में। काफ़ी दिनों के बाद ये Sunday talk का वीडियो अपलोड हुआ है, जिसमें बहुत सारी बातें करेंगे। आप लोगों के तरफ से जो सवाल पूछे गए हैं कमेंट में, आप सभी लोगों ने जो सवाल पूछा है हमसे, वो सारे सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। जो भी डाउट है, जिस तरह मतलब जो भी आप लोग सवाल पूछते हैं Sunday talk में, मैं उसी का जवाब देती हूँ। तो आज का ये Sunday talk है, Sunday talk का वीडियो काफ़ी दिनों के बाद अपलोड हुआ है और ढेर सारी बातें होंगी और आप सभी लोगों के सवालों का जवाब मिलेगा, ठीक है ना। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आज आखिरी दिन है, 2023 का आखिरी दिन, यानी कि इस साल का अंतिम दिन। कल से नए साल की शुरुआत हो जाएगी, यानी कि 2024 का कल पहला दिन होगा, और वो भी नहीं तो सोमवार का दिन। आज संडे है, सोमवार से शुरुआत हो रही है नए साल की, और कल ही यानी कि सोमवार के दिन ही, यानी कि नया साल का पहला दिन ही 11 बजे एक वीडियो अपलोड होगा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसमें ढेर सारी शुभकामनाएं दी गई है नए साल की, और जो भी मुझे आप सभी लोगों से बातें करनी है वो सारी बात मैं उस वीडियो में की हूँ। तो कल का वीडियो इंपॉर्टेंट है, ज़रूर देख लीजिएगा और लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। अभी फ़िलहाल के लिए आज आखिरी दिन है 2023 के इस साल का आखिरी दिन, तो एडवांस में आप सभी लोगों को नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं, ठीक है ना। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त होनी चाहिए। अब कल से मतलब नए साल, कल फर्स्ट जनवरी है ना, तो कल से समझिए कि आप लोगों के पास तीस दिन है मात्र। तो तीस दिन में आप लोगों को एकदम ज़बरदस्त तैयारी करनी है। कैसे करनी है, किस तरह करनी है, वो भी आप सभी लोगों की तरफ से सवाल पूछे गए, सभी तरह के सवाल के जवाब दूंगी मैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है आप सभी लोगों की तरफ से कि उर्दू के पेपर में लाइन छोड़कर लिखे या फिर कैसे लिखे, बताइए। बिना लाइन छोड़े लिखे कि छोड़कर लिखे, किस तरह से लिखे उर्दू के पेपर में। तो देखिए सिंपली इसका मैं आंसर देना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों का उर्दू का जिस दिन एग्ज़ाम है, उर्दू सब्जेक्ट का जिस दिन एग्ज़ाम है और उर्दू का पेपर आप लोग लिख रहे हैं, तो ये आपके मर्ज़ी के ऊपर है। आप लाइन छोड़कर भी लिख सकते हैं और बिना लाइन छोड़े भी लिख सकते हैं। It's depend on you, आपके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन अगर आप लोग मेरी राय मानेंगे तो मेरी राय यही है कि आप लोग लाइन छोड़कर लिखें। एक एक लाइन छोड़कर जो लिखा जाता है ना, उसी तरह से उर्दू के पेपर को लिखना है, एक एक लाइन छोड़ छोड़कर। हमारी तरफ से तो यही राय है। अगर आप लोग हमारी राय मानेंगे तो मैं आप लोग को यही राय दूंगी, ठीक है ना। मतलब ये अच्छा होता है और ये आप लोगों के राइटिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आप लोगों का छोटा छोटा राइटिंग है, मतलब कि आप छोटे छोटे लफ्ज़ों को लिखते हैं, आप लोगों का जो फॉन्ट है ना वो छोटा है, ठीक है, तो आप लोग बिना लाइन छोड़े ही लिखें, यानी कि लाइन सटा सटा कर लिखें। लेकिन अगर आप बड़ा बड़ा लिखते हैं, आप लोग का फॉन्ट बड़ा है, आप लोग की राइटिंग की जो उर्दू की राइटिंग की साइज है वो बड़ी है, then आप लोग लाइन छोड़ छोड़ कर लिखें। ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, आप लोग के राइटिंग के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लोग का फॉन्ट बड़ा है, उर्दू की राइटिंग जो लफ्ज़ लिखते हैं वो बड़े बड़ा बड़ा लिखते हैं, तो लाइन छोड़ छोड़ कर लिखें। नहीं तो आप छोटा छोटा लिखते हैं, आप लोग का फॉन्ट छोटा छोटा है, तो आप लोग बिना लाइन छोड़े लिखें, ठीक है, लाइन सटा सटा कर लिखें, कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरा सवाल आप सभी लोगों की तरफ से पूछा गया है कि आंसर देते समय ब्लू कलम से लिखे या ब्लैक कलम से। तो देखिए आंसर लिखते समय एग्ज़ाम हॉल में जब आप बैठ कर आंसर लिखते हैं तो आंसर लिखते समय आप ब्लू कलर के कलम का भी यूज़ कर सकते हैं और ब्लैक कलर के कलम का भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि दोनों कलम से लिख सकते हैं, ब्लू या ब्लैक, नंबर नहीं कटेगा। क्योंकि खुद जो आप लोगों का आंसर शीट होता है या फिर क्वेश्चन पेपर ही होता है, आप यूँ कह सकते हैं एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड जो आप लोगों को मिलता है ना, तो एडमिट कार्ड पर ही लिखा रहता है कि आप ब्लू और ब्लैक दोनों कलम का यूज़ कर सकते हैं। तो चाहे आप ब्लू से लिखें या फिर ब्लैक कलर के कलम से लिखें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि चाचा जी के पास ख़त लिखे तो आपका भतीजा लिखे या फिर बेटा। तो ये तो ऑब्वियसली बात है, डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है कि अगर चाचा जी के पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं तो आखिर में आपका बेटा थोड़ा ना लिखेंगे, क्योंकि चाचा के आप भतीजा कहलाएंगे या फिर भतीजी कहलाएंगे। तो आखिर में आप लोगों को आपका भतीजा लिखना है या फिर अगर आप भतीजी हैं तो आपकी भतीजी लिखनी है। चाचा के आप मतलब एक तो रिश्ता होता है ना कि बेटा का रिश्ता या फिर बेटी का रिश्ता, लेकिन आप लोगों को आखिर में आपका बेटा या फिर बेटी नहीं लिखना है। अगर आप वालिद के पास ख़त लिखे हैं तब लास्ट में आप लोग आकर आपका बेटा या फिर आपकी बेटी लिखेंगे, लेकिन अगर आप लोग चाचा के पास ख़त लिखे हैं ना, तो चाचा के पास अगर आप लोग ख़त लिखे हैं तो आखिर में जाकर आप लोग को आपका भतीजा या फिर आपकी भतीजी लिखना है, ठीक है। I hope इसका भी आंसर आप लोगों को मिल गया होगा। अगला सवाल पूछा गया है कि यूपी बोर्ड आप पढ़ाती हैं या नहीं। तो देखिए, पढ़ाने का तो मैं किसी भी बोर्ड का पढ़ा सकती हूँ, यूपी बोर्ड का भी, यहाँ तक कि सीबीएसई बोर्ड वाले स्टूडेंट भी कमेंट करते हैं कि सीबीएसई बोर्ड का भी पढ़ा दीजिए। तो मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि आप लोग सपोर्ट कीजिए बस, अगर आप लोग का सपोर्ट रहा तो धीरे धीरे हर एक बोर्ड का पढ़ा दिया जाएगा, यूपी बोर्ड का भी, सीबीएसई बोर्ड का भी। अब नया बैच स्टार्ट होगा ना तो देखिए उसमें यूपी बोर्ड का हो सके तो पढ़ा दिया जाएगा और सीबीएसई बोर्ड का भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है सीबीएसई बोर्ड का भी पढ़ाने के लिए, यूपी बोर्ड का भी, यहाँ तक कि एमपी बोर्ड का भी। धीरे धीरे हर एक बोर्ड का पढ़ा दिया जाएगा, जैसे जैसे व्यवस्था आगे बढ़ती जाएगी, व्यवस्था होती जाएगी, हर एक बोर्ड का पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आप सभी लोगों की तरफ से पूछा गया है कि ख़त और एप्लीकेशन अलग होता है क्या? तो यहाँ पर समझिए, जी हाँ, थोड़ा सा का अंतर होता है ख़त और एप्लीकेशन। जिस तरह आप लोग इंग्लिश में फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर लिखते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह ये ख़त और एप्लीकेशन है। ख़त मतलब कि उस तरह के लोगों के पास लिखी जाती है जिसके पास, मतलब जिससे आप लोग का कोई ना कोई रिश्ता है, अपने रिश्तेदारों के पास ख़त लिखा जाता है। ख़त में आप अपने शब्दों में जिस तरह चाहें उस तरह से लफ्ज़ों का यूज़ करके लिख सकते हैं, यानी कि ख़त जो होता है वो किसी रिश्तेदारों के पास जिससे आपका कोई ना कोई रिश्ता है उसके पास लिखा जाता है। लेकिन अगर बात करें एप्लीकेशन की, तो एप्लीकेशन उसके पास लिखा जाता है जिससे आप लोगों का कोई रिश्ता नहीं है, आप उसको मतलब जानते तो हैं लेकिन कोई रिश्ता नहीं है, ठीक है ना। जैसे कि हेडमास्टर हो गया, प्रिंसिपल हो गया, वज़ीर तालीम हो गए यानी शिक्षा मंत्री, या फिर स्वास्थ्य विभाग में लिखना चाहते हैं, या फिर अखबार एडिटर के पास लिखना चाहते हैं, तो ये लोग जो हैं उनसे और आपका कोई रिश्ता नहीं है।
तो इनके पास लिखा जाता है एप्लीकेशन पेपर यानी कि दरखास्त। तो बस यही तो थोड़ा सा का अंतर है। ख़त उसके पास लिखा जाता है जिससे आप लोगों का कोई ना कोई रिश्ता है, और दरखास्त उसके पास लिखा जाता है जिसके, जिससे आप लोगों का कोई रिश्ता ही नहीं है, ठीक है। फॉर्मल बिहेव किया जाता है और एप्लीकेशन में रिस्पेक्ट से बात भी की जाती है, लेकिन ख़त में आप जिस तरह से चाहें अपने फैमिली से, अपने रिश्तेदारों से जिस तरह बात करते हैं उस तरह से आप लिख सकते हैं, उस तरह के शब्दों का यूज़ कर सकते हैं और ख़त लिख सकते हैं। लेकिन एप्लीकेशन में ऐसा नहीं होता, किसी तरह से आप लोग एप्लीकेशन नहीं लिख देंगे। एप्लीकेशन में आप लोग रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टफुली आप लोगों को लिखना पड़ता है शब्दों को सजा कर, ठीक है ना। तो यही बस थोड़ा सा का अंतर होता है। अगला सवाल पूछा गया है कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट कब करवाइएगा, और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन शॉट उर्दू ग्रामर का वीडियो कब तक आएगा, यानी कि उर्दू ग्रामर के वन शॉट का वीडियो कब तक आएगा। बड़ा ही अच्छा सवाल है और इसका जवाब भी मैं बहुत ही अच्छे तरीके से देना चाहती हूँ और आप लोग एकदम ध्यान से और गौर से सुनिएगा। देखिए, चाहे टेंथ की बात हो या फिर ट्वेल्थ की, चाहे हिंदी की बात हो या फिर उर्दू की, इंग्लिश की बात हो या फिर किसी भी सब्जेक्ट की, ऑब्जेक्टिव की बात हो या फिर सब्जेक्टिव की, सभी तरह के वीडियो अपलोड किए जाएंगे। आप लोग टेंशन ना लें। टेंथ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट हो या फिर ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट हो, तो जितने भी सब्जेक्ट हैं, चाहे टेंथ की बात हो या फिर ट्वेल्थ की बात हो, सब कुछ जो वन शॉट होने वाला है ना वो जनवरी में ही हो जाएगा। मतलब आप लोगों के एग्जाम से पहले सब कुछ करा दिया जाएगा, हर एक चीज़, उर्दू ग्रामर, हिंदी ग्रामर, हर एक चीज़ का वन शॉट। यहाँ तक कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव का भी वन शॉट होगा बहुत जल्द, टेंथ क्लास के उर्दू का भी वन शॉट होगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट। तो जो भी होगा सब कुछ जनवरी में ही आप लोग को करवा दिया जाएगा, आप लोग के एग्जाम से पहले, आप लोग टेंशन ना लें, ठीक है। I hope आप लोगों को इस सवाल का जवाब मिल गया होगा। बस आप लोग टकटकी लगा कर रखें और चैनल से जुड़े रहें कि कब वीडियो अपलोड हो रहा है कि हम देख लें और सारे टॉपिक पर कमांड कर लें। बस, बस यही करना है आप लोगों को कि जुड़े रहना है। हर एक वीडियो का और हर एक टॉपिक का वीडियो जो है ना आप लोगों को वन बाय वन करके अपलोड कर दिया जाएगा और हर एक टॉपिक कवर करा दिया जाएगा। टेंशन लेने की तो एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, सारा टॉपिक कवर होगा। आगे बढ़ते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन देखिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Antim 30 dino me taiyari kaise kare। मात्र 30 दिन बचा हुआ है आप लोगों के एग्जाम में, मात्र 30 दिन है। तो बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा है कि Antim 30 dino me kaise taiyari kare। तो देखिए, मैं बाकी सब्जेक्ट का तो नहीं जानती कि आप किस सब्जेक्ट से हैं, साइंस से हैं या फिर कॉमर्स से हैं या फिर आर्ट्स से हैं, हिस्ट्री से है, ज्योग्राफी से, किस सब्जेक्ट से है मुझे नहीं पता। लेकिन हाँ, मैं उर्दू का, हिंदी का और इंग्लिश का ज़रूर बता सकती हूँ। यानी कि 300 नंबर पक्का है कि आप लोगों को इस चैनल से मिल जाने वाला है। हो सकता है कि आप हिंदी और उर्दू लिए हों, इंग्लिश ना लिए हो, तो दो मा-, 200 मार्क्स इस चैनल से आप लोगों को मिल जाएगा ना। या, या फिर हो सकता है कि आप लोग उर्दू नहीं लिए हों, हिंदी और इंग्लिश लिए हों, तो 200 मार्क्स फिर भी आप लोगों को मिलेगा इस प्लेटफॉर्म से। तो 200 मार्क्स की तैयारी तो समझिए कि पक्का है, आप लोगों को मिल ही जाने वाला है। तो अब बात करते हैं कि Antim 30 dino me taiyari kaise kare। देखिए, सबसे पहली बात, दो तरह के स्टूडेंट होते हैं।
एक वो स्टूडेंट जो स्टार्टिंग से तीन सौ पैंसठ दिनों से तैयारी करते आ रहे हैं, एकदम पंक्चुअल रहे हैं, जो भी मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ आप लोग पढ़े हैं, एक भी वीडियो मिस नहीं किए हैं, हर एक चैप्टर को पढ़े हैं और जितना भी मैं ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब कुछ कराई हूँ, हर एक वीडियो देखे हैं और ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब कुछ किए हैं। तो जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से पंक्चुअल रहे हैं और तीन सौ पैंसठ दिनों से तैयारी करते आ रहे हैं, तो समझिए कि आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सभी लोग स्टार्टिंग से तैयारी करते आ रहे हैं और आप लोग की तैयारी अच्छी है। लेकिन यहाँ पर कुछ उस तरह के भी स्टूडेंट होते हैं जो कि स्टार्टिंग से लेकर अभी तक बिल्कुल भी तैयारी नहीं किए हैं, उनकी तैयारी ज़ीरो है। तीन सौ पैंसठ दिनों में एक बार भी ख्याल नहीं आया कि मुझे पढ़ना चाहिए, लेकिन अब वो सीरियस हो गए हैं क्योंकि मात्र तीस दिन बचा हुआ है। अब वो चाहते हैं कि इन तीस दिनों में मैं इतनी पढ़ाई कर दूं, इतनी पढ़ाई कर दूं कि मैं टॉप ऑफ the best आ जाऊं, मेरा मार्क्स अच्छा आ जाए। अब वो चाहते हैं कि मुझे एक ऐसा वीडियो मिल जाए जिस वीडियो में तीन सौ पैंसठ दिनों की पूरी तैयारी करा दी गई हो एक ही वीडियो में, और बिहार बोर्ड के फाइनल एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे उसी वीडियो से टैली कर जाए, सब एक ही वीडियो में हमें सब कुछ मिल जाए। तो यहाँ पर आती है गेस क्वेश्चन वाली बात, और स्टूडेंट जो है पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट गेस क्वेश्चन पर निर्भर हो जाते हैं। ये जो जो गेस क्वेश्चन कराया जाता है, ये वीडियो देख लो, ये आप लोग के एग्जाम में तो पक्का है कि आने ही आएगा ही आएगा, ये क्वेश्चन देख लो, आप लोग के फाइनल एग्जाम से इसी वीडियो से क्वेश्चन रहेंगे। और स्टूडेंट इसी तरह के वीडियोज़ के पीछे भागते हैं और गेस क्वेश्चन को करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा बेवकूफ़ी वाला काम होता है, लक वाली बात आ जाती है। अगर लक अच्छा है तो लड़ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन नहीं लड़ा तो यहाँ पर ठहरिए, रुकिए, हमारी बात को ध्यान से सुनिए। मैं मना नहीं कर रही हूँ, आप लोग गेस क्वेश्चन कीजिए, लेकिन एक होता है हंड्रेड परसेंट डिपेंड हो जाना, पूरी तरीके से गेस क्वेश्चन पर हंड्रेड परसेंट निर्भर मत हो जाइए। मैं भी गेस क्वेश्चन कराती हूँ, आप लोगों को पता होगा हर साल मैं भी गेस क्वेश्चन कराती हूँ कि हाँ ये ये क्वेश्चन कर लीजिए, गेस क्वेश्चन है, आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पूछे भी जाते हैं। ऊपर वाले के क्रम से मुझे तो इतना अनुभव हासिल है, मुझे इतना अनुभव है, हमें अनुभव है कि बिहार बोर्ड किस किस तरह के क्वेश्चन सेट करता है, किस किस तरह से किस किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है और किस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन उठाता है। इतना अनुभव तो है और इसी अनुभव के बेस पर मैं आप लोग को गेस क्वेश्चन कराती हूँ और माशाअल्लाह गेस क्वेश्चन लड़ता भी है। हर साल जितना भी गेस क्वेश्चन मैं कराती हूँ, हर साल आप लोग के फाइनल एग्जाम में वो वही क्वेश्चन, वही गेस क्वेश्चन पूछा जाता है और इस साल भी कराऊंगी। आप लोग हर एक गेस क्वेश्चन को कीजिएगा, लेकिन सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पर, पूरा हंड्रेड परसेंट उस पर डिपेंड नहीं हो जाना है कि नहीं यही आएगा हमारे एग्जाम में, और नहीं आया तो मैं ये भी नहीं बोल रही हूँ कि नहीं आएगा, और मैं ये भी नहीं बोल रही हूँ कि यही आएगा, मैं बोल रही हूँ कि सिर्फ गेस क्वेश्चन है, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है।
ठीक है, दोनों में बात बोल रही हूँ। तो फिर यहाँ पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर हम क्या करें, क्या करें कि तीस दिनों में हमारी तैयारी ज़बरदस्त हो जाए। आप बोल रही हैं कि गेस क्वेश्चन पर डिपेंड ना रहो, तो बिल्कुल सही बात आप बोल रही हैं कि सही बात है, गेस क्वेश्चन पर अगर हम फुल्ली डिपेंड हो जाएंगे तो हो सकता है कि वो क्वेश्चन फाइनल एग्जाम में ना आए, तो फिर हम क्या करें। तो अब सोल्यूशन मैं बता रही हूँ, आप लोग को हंड्रेड परसेंट गेस क्वेश्चन पर डिपेंड नहीं रहना है। गेस क्वेश्चन कराया जाएगा, आप लोग कीजिए प्रैक्टिस के तौर पर, वो मैं आप लोग को कराऊंगी, आप लोग कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक और तरीका मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, मात्र तीस दिन बचा हुआ है ना, और आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में टोटल चालीस चैप्टर है, और चालीस चैप्टर से on an average total subjective question की संख्या जो होगी वो चार सौ होगी। एवरेज लेकर चल रहे हैं, चार सौ से ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है, लेकिन एवरेज समझिए कि चार सौ, यानी कि ट्वेल्थ क्लास का जो उर्दू का बुक है उसमें टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन की संख्या कितनी, तो चार सौ। और आप लोग के पास कितना दिन है, कितना समय है, तो तीस दिन। तो आप लोग चार सौ को तीस से भाग कीजिए, कितना आ रहा है, एक दिन का एवरेज आएगा तेरह, यानी कि आप लोग को हर दिन, हर दिन प्रत्येक दिन तेरह क्वेश्चन याद करना है। इन तीस दिनों में चार सौ क्वेश्चन आप लोग के मुट्ठी में होगा। अब आप लोग पूछेंगे कि तो कब याद करें, ये भी बता दीजिए, सुबह याद करें कि शाम को याद करें, कब याद करें ये तेरह क्वेश्चन। तो एक दिन में मात्र तेरह क्वेश्चन आप लोग को याद करना है। ये भी तो सोचिए कि आप लोगों को मतलब जो स्टूडेंट की तैयारी, जो स्टूडेंट तीन सौ पैंसठ दिनों से तैयारी करते आ रहे हैं, उनके पैरेलल उनकी बराबरी करनी है आप लोगों को, तो थोड़ा सा तो आप लोगों को हार्डवर्क करना होगा, क्योंकि आप लोग स्टार्टिंग से तैयारी नहीं किए हैं। अब आप लोग चाहते हैं कि तीस दिनों में हम एकदम इतनी तैयारी कर दें कि हम लोग का रिजल्ट बेहतर आ जाए, तो फिर जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से तीन सौ पैंसठ दिनों से तैयारी करते आ रहे हैं उनके पैरेलल जाने के लिए इतना तो मेहनत आप लोग को करना ही पड़ेगा। तो एक दिन में तेरह क्वेश्चन याद कीजिए, और समय कोई सा भी हो सकता है, मैं नहीं बताऊंगी कि कौन सा समय बेस्ट है, कभी भी आप याद कीजिए, सुबह याद कीजिए, शाम को याद कीजिए, किसी भी वक्त। एक दिन में एवरेज लेकर चलिए तेरह क्वेश्चन, और इस तरह आप लोग तीस दिन में चार सौ क्वेश्चन आप लोगों के हाथ, मतलब चार सौ क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड हो जाएगा। सोचिए। और इसी तरह अदर सब्जेक्ट के साथ भी कर सकते हैं, यानी कि हिंदी के साथ भी और इंग्लिश के साथ भी। अब आप लोग कहेंगे कि नहीं, मुझे एक दिन में तो तेरह क्वेश्चन याद ही नहीं हो सकता है, याद करने वाली मतलब ये झंझट हो जा रही है। कुछ स्टूडेंट आलसी भी होते हैं इस तरह से भी, और वो चाहते भी हैं कि मेरा रिजल्ट बेहतर हो, और फिर आलसीपन भी है उनके अंदर। तो इसके लिए एक और मैं राय देना चाहती हूँ कि आप लोग उर्दू ग्रामर कम से कम पढ़ लीजिए। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट का, लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक उर्दू ग्रामर का आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा, ठीक है ना। हर एक वीडियो को देख लीजिए और उर्दू ग्रामर पर कमांड कर लीजिए, क्योंकि उर्दू ग्रामर आप लोग के एग्जाम में थर्टी थ्री परसेंट पूछे जाते हैं। तो उर्दू ग्रामर अगर आप लोग का क्लियर दो दिन में मात्र आप लोग पढ़ सकते हैं उर्दू ग्रामर, ज़्यादा नहीं होता है। उर्दू ग्रामर में आप लोग को ज़्यादा दिमाग खर्च भी नहीं करनी पड़ती है, ठीक है। तो दो दिन में सभी वीडियो को देखकर आप लोग उर्दू ग्रामर पर कमांड कर सकते हैं। उर्दू ग्रामर से ऑब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन पूछा जाता है और कहीं-कहीं सब्जेक्टिव में भी पूछ दिया जाता है। तो उर्दू ग्रामर पर आप लोग कमांड कर लें हर एक वीडियोज़ को देखकर।
ख़त कैसे लिखना है, दरख्वास्त कैसे लिखना है, ये भी तो बताया गया है, तो आप लोग वीडियोज़ वगैरह देख लें, ठीक है। और उर्दू ग्रामर में जो भी टॉपिक है वो हर एक चीज़ पढ़ा दिया गया है। और फिर उसके बाद से मैं आप लोग को वन शॉट जो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा रही हूँ, ये तो प्रत्येक वीडियो आप लोग को देखना ही देखना है, किसी भी हाल में टकटकी लगा कर रखिएगा, जब भी वीडियो अपलोड हो तुरंत आप लोग को देख लेना है। प्रत्येक वीडियो जो कि Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से अपलोड होगा, हर एक वीडियो आप लोग के लिए अमृत के समान होगा, बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस तरह आप लोग कर सकते हैं, मतलब किसी भी तरह से अगर आप लोगों को, अगर आप लोग ठान लिए हैं कि हाँ मुझे 30 दिनों में इतनी बेहतर तैयारी करनी है कि जो स्टूडेंट 365 दिनों में तैयारी करते आ रहे हैं उनकी बराबरी कर लेनी है, तो फिर आप लोगों को अपने आप से प्रॉमिस करना होगा। अपने आप, अगर आप इन 365 दिनों में, ठीक है, इन 12 महीने में 11 महीना पढ़ाई नहीं की है, मात्र आप लोगों के पास एक महीना बचा हुआ है 30 दिन, तो अगर आप लोगों ने 11 महीना पढ़ाई नहीं किया है ना, तो एक महीने के लिए आप अपने आप को एक ऐसे पिंजड़े में बंद कर लीजिए जिसकी चाबी एक महीने तक कहीं ढूंढने से भी ना मिले। एकदम जम कर तैयारी कर दीजिए हर एक सब्जेक्ट का। साइंस का भी वन शॉट अपलोड होगा वीडियो, एसएसटी का भी होगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी, हर एक सब्जेक्ट का होगा। आप लोग टेंशन फ्री रहे, प्रत्येक वीडियो आप लोग को देखना है और एकदम दबा कर तैयारी करनी है, दिन दुनी रात चौकनी एक कर देनी है और आप लोग को एग्जाम में टॉप ऑफ द बेस्ट लाना है। समय तो बहुत कम है, लेकिन आप लोग को पूरा दम लगाना है। छोड़ दीजिए इस महीने की शादी बारात की लगन, और वैसे भी इस महीने में कोई भी लगन नहीं चलता है, ठीक है। जनवरी महीने में कोई किसी भी तरह का कोई लगन नहीं, कोई शादी और पार्टी वगैरह नहीं होता है। ठंडी, ठंड का मौसम चलता है, आराम से आप अपने कंबल में घुस जाइए और दिन दुनी रात चौकोनी करके पढ़ाई कीजिए। अब ऐसा भी नहीं है कि पूरा किताबी कीड़ा ही बन जाए, इस तरह से भी नहीं होना चाहिए। 50 मिनट पढ़िए और बाकी 10 मिनट कमरे से बाहर निकल जाइए और आप लोग थोड़ा मस्ती कर लीजिए। इंटरटेनमेंट ज़रूरी है, सुना है जिसकी मस्ती ज़िंदा है उसकी हस्ती ज़िंदा है, ठीक है। तो आराम से 10 मिनट आप लोग मस्ती कीजिए अपने अब्बू अम्मी के साथ या फिर बहन के साथ या फिर छोटे-छोटे आप लोग के बच्चे होंगे उनके साथ खेल लीजिए, थोड़ा कूद लीजिए 10 मिनट। अब ये नहीं कि जो 10 मिनट समय मिला मस्ती करने का वो मोबाइल पर ही मस्ती करे, रील्स वगैरह देखे, शॉर्ट्स वगैरह देखे, ऐसा भी नहीं करना है। थोड़ा फिजिकली भी फिट होना ज़रूरी है ना, तो कमरे से बाहर निकल जाए 10 मिनट के लिए और थोड़ा मस्ती करके फिर वापस आ जाए। और फिर आप लोग जो 50 मिनट पढ़ें वो पूरा डेडिकेशन के साथ पढ़ें, एकदम दिमाग और दिल सब कुछ एक जगह होना चाहिए पढ़ाई पर और कहीं नहीं। 50 मिनट पूरा दिल लगा कर पढ़िए और फिर 10 मिनट इंटरटेनमेंट, इंटरटेनमेंट कीजिए। अब मैं पूरे दिन भर की बात नहीं कर रही हूँ कि 85 मिनट पढ़िए, आप लोग को 24 घंटे में कम से कम नौ, आठ नौ घंटे पढ़ने हैं, 8-9 घंटे पढ़ाई में देने हैं। हर एक एक सब्जेक्ट का आप लोग समय बना लीजिए और इस तरह से अगर आप लोग पढ़ाई करते हैं तो मुझे लगता है कि इन 30 दिनों में आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त हो जाएगी और आप लोग फाइनल एग्ज़ाम देने के लिए बिल्कुल तैयार रहेंगे। चलिए तो फाइनली इसी के साथ आज के इस Sunday talk के वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और फिर अगले Sunday talk में जो आप लोग इस हफ्ते में क्वेश्चन पूछेंगे, जो भी आप लोग के मतलब कमेंट में जो भी आप लोग का सवाल आएगा उसका जवाब देने के लिए नेक्स्ट Sunday talk का वीडियो अपलोड होगा। तो आप लोगों को जो भी पूछना है, जो भी पूछना है, जो भी सवाल हमसे करना है, आप लोग कमेंट में पूछ लीजिए। उस सवाल को मैं पिक करके रखी रहूँगी इसी तरह और अगले Sunday talk के वीडियो में उन सभी सवालों का जवाब दे दूँगी, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। जो कुछ भी मैं आप सभी लोगों को समझाई समझ में आया होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दे, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे फटाफट। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।